Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. So आज के video में हम एक नई योजना के बारे में बात करेंगे। गवर्नमेंट स्कीम है जो कि है मेरी लाडली बहन योजना या ladli bahan yojana। ये अलग-अलग स्टेट में ladli bahan yojana या ladli yojana के नाम से रन की जा रही है, चलाई जा रही है। ओके, तो यहाँ पर एक न्यू स्कीम है जो अभी हाल ही में, अ, एक राज्य के द्वारा यहाँ पर ये स्कीम लाई गई है और इसके अंतर्गत पंद्रह सौ रुपये हर महीने महिलाओं को दिए जा रहे हैं। इतना ही नहीं, एक फैमिली की दो महिलाएं इस योजना का लाभ ले सकती हैं। अभी तक क्या था, कुछ, अ, कुछ कुछ स्टेट्स में था कि आप जो एक परिवार है, एक परिवार में एक महिला इस योजना का लाभ ले सकती हैं, लेकिन यहाँ पर एक परिवार की दो महिलाएं इस योजना का लाभ ले सकती हैं। इसका मतलब अगर आपकी फैमिली में दो महिलाएं हैं तो आपके यहाँ महीने का तीन हजार रुपए ये मेरी लाडली बहन योजना के अंतर्गत आपको मिलेगा। तो इसके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से रिक्वायर्ड रहेंगे एंड अप्लाई आपको कब तक करना है, लास्ट डेट क्या है एंड अप्लाई कैसे करेंगे। अब ये अभी इस साल के लिए है, नेक्स्ट ईयर भी आप इसी तरह से लिंक ओपन होती है और आप अपने आगे वाले साल में भी इस पर अप्लाई कर सकते हैं। पूरी जानकारी आपको हिंदी भाषा में, हिंदी लैंग्वेज में दी जाएगी। ये जो स्कीम है, जिस स्कीम के बारे में, क्योंकि अलग-अलग स्टेट्स के द्वारा रन की जा रही है, जिसमें मध्य प्रदेश राज्य में भी ladli bahan yojana चलाई जाती है, इसी तरह से यहाँ पर अब महाराष्ट्र स्टेट में भी मेरी लाडली बहन योजना या majhi ladki bahin yojana के नाम से ये रन की जा रही है। ओके, सो चलिए, अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं इस स्कीम के बारे में, अगर आप जानकारी चाहते हैं तो video में बने रहिएगा। सो, यहाँ पर आप देखेंगे ये जो नोटिस था ये मराठी लैंग्वेज में था, लेकिन मुझे मराठी लैंग्वेज नहीं आती है, इसलिए मैंने इसको हिंदी में ट्रांसलेट किया है और आपको हिंदी लैंग्वेज में इस योजना के बारे में जानकारी दूंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रस्तावना। महाराष्ट्र राज्य में महिलाओं में एनीमिया की व्यापकता 50 से अधिक है। इसके अलावा राज्य में श्रम बल सर्वेक्षण के अनुसार पुरुषों का रोजगार प्रतिशत तो 59.10 है, लेकिन वहीं अगर फीमेल का देखें तो 28.70% ही यहाँ पर रोजगार कर रही हैं या रोजगार मिला हुआ है महिलाओं को। सो, महिलाओं की श्रम भागीदारी पुरुषों की तुलना में कम है, जो उनकी आर्थिक स्वतंत्रता को प्रभावित करती है। इस स्थिति को ध्यान में रखते हुए राज्य में महिलाओं की आर्थिक स्वतंत्रता, उनके स्वास्थ्य और पोषण में सुधार और परिवार में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका को मजबूत करने के लिए महाराष्ट्र राज्य की मुख्यमंत्री meri pyari bahna yojana शुरू करने का प्रस्ताव है। मुख्यमंत्री meri pyari bahna yojana।
अब यहाँ पर शासन निर्णय, तो राज्य में महिलाओं की आर्थिक स्वतंत्रता, उनके स्वास्थ्य, पोषण सुधार और परिवार में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका को मजबूत करने के लिए महाराष्ट्र राज्य के मुख्यमंत्री majhi ladki bahin yojana शुरू करने की मंजूरी दी जा रही है। तो इसको आप मुख्यमंत्री meri pyari bahna yojana कहें या majhi ladki bahin yojana कहें, ये एक ही योजना है। ये मराठी लैंग्वेज में आप इसको अलग कह सकते हैं। सो लैंग्वेज के कारण यहाँ पर आपको ये दो तरह से जानी जाएगी। योजना का उद्देश्य क्या है? राज्य में महिलाओं और बालिकाओं को पर्याप्त सुविधाएं उपलब्ध कराना, रोजगार सृजन को बढ़ावा देना, उनकी इकोनॉमिक मीन्स आर्थिक और सामाजिक रूप से पुनर्वासित करना, राज्य में महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाना, राज्य में महिलाओं और बालिकाओं को सशक्तिकरण को बढ़ावा देना, महिला और उनके आश्रित बच्चों के स्वास्थ्य और पोषण संबंधी स्थिति में भी सुधार होना। इसके अलावा यहाँ पर जो नेक्स्ट बात करेंगे योजना प्रारूप, तो यहाँ आपकी जो पात्रता अवधि है, एलिजिबिलिटी, पात्रता अवधि के दौरान प्रत्येक पात्र महिला का अपना आधार लिंक है, ठीक है, इसमें आपका आधार लिंक होना चाहिए। एंड प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के लिए सक्षम बैंक खाते में प्रति माह पंद्रह सौ रुपए की राशि का भुगतान किया जाएगा। पंद्रह सौ रुपए आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किए जाएंगे हर महीने। इसके अलावा यदि केंद्र या राज्य सरकार की अन्य वित्तीय लाभ योजना के तहत लाभ पंद्रह सौ रुपए से कम है तो अंतर राशि इस योजना के तहत पात्र महिला को दी जाएगी। जैसे अगर आप केंद्र या राज्य सरकार की अदर किसी स्कीम में ले रहे हैं, कुछ योजना का लाभ ले रहे हैं और वो पंद्रह सौ से नीचे है, तो बाकी का जो बचेगा पंद्रह सौ से कम है तो उसको कवर करने के लिए बाकी का जो रुपए होगा, बीच की जो राशि होगी, वो इस योजना के तहत उस महिला को दी जाएगी। ओके, अगर आप इस योजना का भी लाभ लेना चाहते हैं और पहले से ही किसी योजना का आप लाभ ले रहे हैं तो उस कंडीशन में अगर पंद्रह सौ से नीचे है राशि अदर किसी स्कीम का जिसका आप लाभ ले रहे हैं, तो बाकी की जो राशि रहेगी वो इस योजना के अंतर्गत आपको पूर-, पूर्ति की जाएगी उस राशि की। योजना के लाभार्थी महाराष्ट्र राज्य के इक्कीस से साठ वर्ष की आयु की, यहाँ पर पहले एज क्राइटेरिया कम था लेकिन अब यहाँ बढ़ा दिया गया है, साठ साल तक की जो महिलाएं हैं वो यहाँ पर इस योजना का लाभ ले सकती हैं। इसमें विवाहित महिला, विधवा, तलाकशुदा, परित्यक्ता या निराश्रित महिलाएं इसमें शामिल हैं। तो सभी महिलाएं इसमें आ जाएंगी। योजना के लाभार्थियों की पात्रता यहाँ पर देखें एक बार फिर से, तो लाभार्थी महिला महाराष्ट्र राज्य की निवासी होनी चाहिए, राज्य की विवाहित, विधवा, तलाकशुदा, परित्यक्ता एवं निराश्रित महिलाएं हों। न्यूनतम एज आपकी इक्कीस होनी चाहिए, इक्कीस एंड मैक्सिमम साठ होना चाहिए। उक्त योजना के तहत लाभ लेने के लिए आवेदन करने वाले लाभार्थियों के पास आपका एक बैंक अकाउंट भी होना चाहिए। तो अगर आपका बैंक अकाउंट नहीं है, बैंक खाता नहीं है, तो आप ओपन कर लीजिए। लाभार्थी परिवार की वार्षिक आय यहाँ पर ढाई लाख रुपए से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आपकी जो वार्षिक आय है साल की, एक साल का आपका ढाई लाख से ज़्यादा यहाँ पर अर्निंग नहीं होनी चाहिए, आय नहीं होनी चाहिए।
अयोग्यता क्या होगी, कौन इसके लिए योग्य नहीं है? तो जिनकी संयुक्त वार्षिक पारिवारिक आय ढाई लाख से ज़्यादा होगी, वार्षिक आय आपकी परिवार की सभी की मिला के जितने मेंबर हैं, अगर वो जॉब कर रहे हैं या कैसे भी करके अगर पैसा कमा रहे हैं तो ढाई लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जिसके परिवार का कोई सदस्य आयकर दाता ना हो, मीन्स टैक्स ना भरे जा, आपके जो फैमिली है इसमें कोई भी मेंबर टैक्स ना भर रहा हो, टैक्स अगर आयकर दाता आप नहीं है, अगर आयकर दाता है टैक्स आप भर रहे हैं तो फिर आप इस योजना का लाभ नहीं ले सकते। ओके। <clears throat> जिनके परिवार के सदस्य किसी सरकारी विभाग, उपक्रम, बोर्ड या भारत सरकार या राज्य सरकार के स्थानीय निकाय में नियमित परमानेंट जो भर्ती होती है या संविदा कर्मचारी हैं, संविदा जो कुछ टाइमिंग के लिए, ड्यूरेशन के लिए भर्ती की जाती है, तो इस तरह की नौकरी में आपके जो फैमिली मेंबर हैं वो ना हो। उक्त हितग्राही महिलाओं को <clears throat> अन्य शासकीय विभागों के माध्यम से क्रियान्वित वित्तीय योजना में जीरो से पंद्रह सौ से अधिक का लाभ ना हो। जो अभी हमने ऊपर पॉइंट पढ़ा था कि अगर आप किसी अदर वित्तीय योजना का लाभ ले रहे हैं तो उस योजना की जो राशि है वो पंद्रह सौ से ज़्यादा ना हो, पंद्रह सौ से कम होगी तो भी तो आप इस योजना का लाभ ले सकेंगे। और फिर जो बचा है, सपोज अगर आप किसी योजना का लाभ ले रहे हैं उसमें आपको हजार रुपए महीने का दिया जा रहा है, ठीक है, अब आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो इस योजना के अंतर्गत फिर बाकी का हजार आप उस योजना से ले रहे हैं तो बचा कितना, पाँच सौ। तो इस योजना के अंतर्गत फिर आपको पंद्रह सौ नहीं मिलेगा, पाँच सौ रुपए आपको दिया जाएगा। ओके, सो ये यहाँ पर इसका है। जिनके परिवार का सदस्य वर्तमान या पूर्व संसद सदस्य विधायक है वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं है। तो यहाँ आप देख सकते हैं पूरा यहाँ ब्यौरा दिया गया है कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है कौन नहीं है। अब यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से होंगे, तो योजना के लाभ हेतु ऑनलाइन आवेदन करेंगे आप, इसमें आपका आधार कार्ड रहेगा, आप मद-, अ, महाराष्ट्र स्टेट की ये स्कीम है तो यहाँ का आपका जन्म प्रमाण पत्र होना चाहिए, अधिवासी प्रमाण पत्र होना चाहिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट एंड सक्षम प्राधिकारी द्वारा जारी परिवार के मुखिया का आय प्रमाण पत्र जो कि आपका ढाई लाख से ज़्यादा ना हो तो ये आपका होना चाहिए। आ, बैंक अकाउंट, बैंक खाते की पासबुक का जो पहला पेज होता है उसकी फोटोकॉपी आपकी लगेगी, आपका पासपोर्ट साइज फोटो लगेगा, राशन कार्ड एंड यो, अ, उक्त योजना के नियमों और शर्तों का अनुपालन करने का वचन देना होगा। तो वहां पर एक फॉर्मेट होगा जिसको आपको फिल करके आपको वहां पर एग्री का जो ऑप्शन रहता है कि मैं सहमत हूँ, इस तरह का आपको एग्रीमेंट यहाँ पर देना होगा। ठीक है, लाभार्थी चयन मुख्यमंत्री meri pyari bahna yojana आंगनवाड़ी के लाभार्थियों की पात्रता, तो यहाँ पर आप दिए गए हैं। लाभार्थी का आवेदन सेवक, पर्यवेक्षक, मुख्य सेविका, सेतु सुविधा केंद्र, ग्राम पंचायत, ग्राम सेवक, वार्ड अधिकारी द्वारा सत्यापन एवं ऑनलाइन सत्यापन के बाद सक्षम प्राधिकारी को प्रस्तुत करना।
तो इसके लिए ऐप है, आप ऐप डाउनलोड, नारी शक्ति नाम से ऐप आएगा, आप उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, आप अपने कॉन्टैक्ट नंबर से उसको लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद आपके सामने इस योजना से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी और साथ में रजिस्ट्रेशन के लिए भी आपको वहां पर एक ऑप्शन दिया होगा, आप उस ऑप्शन से अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब अप्लाई करने के लिए इसकी जो लास्ट डेट है ना वो तीस अगस्त I think यहाँ पर कर दी गई है, तो तीस अगस्त तक अब आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैं ये आपको आज के पेपर की पेपर कटिंग यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ और इसमें आप देखेंगे लाडली बहन योजना में किसी ने रिश्वत ली तो सीधे जेल भेजूंगा, मुख्यमंत्री शिंदे का ये कहना है। चलिए इन्होंने यहाँ पर बोला गया है कि जो भी यहाँ पर गलत तरह से अगर रिश्वत वगैरह लेते हैं तो उन पर कार्रवाई की जाएगी। हम यहाँ पर देखेंगे इसकी लास्ट डेट, तो देखिए यहाँ योजना के ये आज की ही डेट की कटिंग है, आज का पेपर है ये और आज के न्यूज़पेपर में ये आया है कि योजना के आवेदन इकतीस अगस्त तक होंगे। इसकी जो डेट है वो बढ़ा दी गई है, इकतीस अगस्त तक अब आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इक्कीस से साठ साल एज है और सॉरी अभी हमने जो देखा था वो इक्कीस से साठ था, लेकिन आज का जो न्यूज़पेपर है उसमें यहाँ पर आ गया। अभी मैंने जो आपको पीडीएफ दिखाया वो छः दिन पहले का पीडीएफ था, जो जब आ, महाराष्ट्र राज्य का जो बजट पेश किया गया था उस टाइम पर जो अनाउंसमेंट की गई थी वो हमने देखा था। लेकिन अब यहाँ पर आज के पेपर की कटिंग में यहाँ पर एज पैंसठ साल कर दी गई है, sixty five year upper age limit, यानी पैंसठ साल तक की महिलाएं इस योजना का लाभ ले सकती हैं। इसके अलावा जिस परिवार की संयुक्त भूमि पाँच एकड़ से ज़्यादा है वह बहनें योजना का लाभ नहीं ले सकती। पाँच एकड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए आपके परिवार की संयुक्त भूमि, ठीक है। एंड वह बहनें योजना का लाभ नहीं ले सकती थी, लेकिन अब इस नियमावली को शिथिल कर दिया गया है। ओके, तो ये जो रूल्स हैं वो चेंज हो गए हैं। हम देख लेते हैं एक बार फिर से इस कटिंग को कि पाँच साल बढ़ा दी गई है, पहले तो एज पहले इक्कीस से साठ थी, अब पैंसठ कर दी गई है। अब पहले क्या होता था कि जो भूमि है पूरे परिवार की मिलाकर के जो जमीन है वो पाँच एकड़ से ज़्यादा है, वह बहनें योजना का लाभ पहले नहीं ले पाती थी, लेकिन अब पाँच एकड़ से ज़्यादा भी अगर आपके पास ज़मीन है तो भी आप इस योजना का लाभ ले सकती हैं। यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया गया है, इस नियमावली को शिथिल कर दिया गया है, ठीक है। थर्ड, यहाँ पर लास्ट डेट भी एक्सटेंड कर दी गई है। लास्ट डेट यहाँ पर इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस कर दी गई है आवेदन करने की। और इसमें आपको देखिए पोर्टल या मोबाइल ऐप या सेतु केंद्र से आप आवेदन कर सकते हैं। तो मोबाइल ऐप आप अपने फ़ोन में मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और उस ऐप के थ्रू आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। नारी शक्ति नाम से आपको ऐप मिल जाएगा। एंड यहाँ पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रहेंगे वो हमने पहले देख ही लिए हैं, तो आप एक बार फिर से यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पर भी ये भी आज के पेपर की ही कटिंग है और यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जो मुख्यमंत्री जी, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने यहाँ पर कहा है कि मुख्यमंत्री मेरी लाडली बहन योजना का लाभ एक परिवार की दो महिलाओं को मिल सकेगा। ठीक है, दो महिलाओं को मिल सकेगा। यदि किसी परिवार में एक विवाहित महिला और दूसरी अविवाहित महिला होंगी तो दोनों महिलाओं को योजना का लाभ मिलेगा। बुधवार को यहाँ पर जो राज्यपाल के अभिभाषण हुए उसमें चर्चा हुई और उसमें यहाँ पर बताया गया कि एक तो यहाँ इन्होंने ये भी क्लियर किया है कि जैसे आप अपना मोबाइल ऐप खुद कर, डाउनलोड करेंगे अपने फ़ोन में, उससे आप अप्लाई करेंगे तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप यहाँ पर सेतु केंद्र पर जाकर के अप्लाई या आवेदन करवाते हैं तो वहाँ पर आपकी जो फीस है वो पचास रुपये लगेगी। अगर आपसे पचास से ज़्यादा कोई भी फीस लेगा तो जो सेतु केंद्र को वहाँ पर रद्द कर दिया जाएगा। ठीक है, तो आप जब आवेदन करें तो पचास रुपए ही प्रदान किए जाएंगे, बाकी इससे ज़्यादा पैसे अगर कोई मांगता है तो आप यहाँ पर कंप्लेन कर सकते हैं। सो, मेरी लाडली बहन योजना के बारे में सारी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है, लेटेस्ट अपडेट के साथ में दे दी है कि एज बढ़ा दी गई है, पैंसठ साल कर दी गई है। जो पाँच एकड़ ज़मीन का जो क्राइटेरिया था उसको भी शिथिल कर दिया है, निरस्त कर दिया है। अब आपके पास पाँच से भी ज़्यादा ज़मीन है, पाँच एकड़ से ज़्यादा, तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। लास्ट डेट इकतीस अगस्त कर दी गई है अप्लाई करने की। आप सेतु जो केंद्र सेतु है वहाँ पर जाकर के कर सकते हैं, अदरवाइज आप अपने मोबाइल में ऐप डाउनलोड करके भी आवेदन कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.